सर्दियों का मौसम शुरू होने वाला है और साथ में ही फेस्टिवल्स भी शुरू होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, उसमें हमें क्या याद आता है? गर्मा गर्म हलवा, और वो भी मूंग की दाल का हलवा। अगर हमें स्वादिष्ट मूंग की दाल का हलवा, वो भी इंस्टेंट पंद्रह मिनट के अंदर मिल जाए तो क्या बात है, मज़ा ही आएगा ना। तो यम्मी यम्मी मूंग की दाल का इंस्टेंट हलवा हम किस तरीके से बनाएंगे। Hello friends, welcome back. Meenu's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अब आपको मीठा खाने के लिए इंतज़ार करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत जल्दी बनने वाला इंस्टेंट मूंग की दाल का हलवा, जो कि सभी का बहुत ज़्यादा फेवरेट होता है। तो आइए फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं। मूंग की दाल का हलवा बनाने के लिए मैं जो मेज़रमेंट कर रही हूँ वो एक छोटा चाय के कप के हिसाब से कर रही हूँ। आप किसी भी बाउल के हिसाब से मेज़रमेंट कर सकते हैं। मैंने एक कप लिए मूंग की धुली हुई दाल, जो येलो वाली दाल होती है। इसको एक कप के हिसाब से करें तो एक कप मूंग की दाल ले ली है, एक कप ही हमने चीनी ले ली है। थोड़ी सी एडजस्टमेंट कम ज़्यादा चीनी की आप कर सकते हैं मीठे के हिसाब से। आधा कप दूध की फ्रेश मलाई ली है, दो कप हमने फुल क्रीम दूध लिया है और हमने ड्राई फ्रूट्स, आप मनचाहे ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, किशमिश, काजू, पिस्ता, बादाम हमने इसको कट कर लिया है। तीन चार इलायची लिए हैं, हरी वाली इलायची जो होती है। एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, इसमें हमने जो एक कप मूंग की दाल ली है उसको ले लेंगे और इसको हमें अच्छे से वॉश करना है, क्योंकि जो येलो वाली धुली हुई दाल होती है इसमें बहुत ज़्यादा पाउडर होता है। तो इसे मसल मसल के अच्छे से धोना है, जिससे कि एकदम से ये जब तक ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, बिल्कुल साफ़ पानी ना हो जाए, इतने पानी में हमें इसे अच्छे से धोना है। कम से कम चार पाँच बार पानी से धोएंगे। बाकी फिर हम इसमें छलनी में लगा के डायरेक्ट हम इसको नल में धोएंगे, जिससे कि एकदम से दाल हमारी क्लीन हो जाए। और अब सारा पानी निकलने के लिए हम इसको रख देंगे, जिसे थोड़ी सी दाल फॉर्मेट हो जाए, हल्की सी दो तीन मिनट के लिए दाल को हम इस तरीके से रख देंगे। दाल थोड़ी सी ड्राई भी हो जाएगी। अब हम एक नॉन स्टिक पैन लेंगे। मूंग की दाल को नॉन स्टिक पैन में बनाएंगे तो बहुत अच्छे से बनेगा, चिपकेगा भी नहीं और बहुत बढ़िया से बनेगा। आप चाहें तो उसको नॉर्मल कढ़ाई में बना सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा लगातार चलाने का ध्यान रखना पड़ेगा। अब हमने एक बड़े चम्मच के हिसाब से हमने देसी घी डाल दिया है, क्योंकि हलवा तो देसी घी में ही बनेगा। और दाल का सारा पानी निकल चुका था। अब हमें इसको दाल को घी में डाल के भूनना है। एक बड़ा चम्मच हमने घी डाला है, थोड़ा गर्म होने पे हमने दाल को डाल दिया और इसको करीबन हमें पाँच मिनट के लिए गैस का फ्लेम ना तो बहुत ज़्यादा स्लो ना बहुत ज़्यादा तेज़, मीडियम फ्लेम पे अच्छे से हमें ब्राउन होने तक दाल भुन जाए इतना हमें भूनना है इसको। दाल को बहुत अच्छे से हम लगातार चलाते हुए भुनेंगे। अब हमने एक स्टील की छन्नी ले ली है, नीचे वो बाउल लगा दिया है क्योंकि हमें दाल को छानना है ताकि सारा घी उसमें निकल जाए। गैस की फ्लेम को अब हमने मीडियम करके अच्छे से भूनने लगे हैं इसको। तो दाल हल्की हल्की भुनने लगी है, कलर इसका चेंज होने लगा है। फ्रेंड्स, इस तरीके से बहुत जल्दी हलवा बनकर तैयार होता है और टेस्ट बिल्कुल वही जो कि हम दाल को भिगोते हैं फिर उसको पीसते हैं, बहुत ज़्यादा चलाते हैं, एकदम वही टेस्ट आता है। दाल एकदम से रोस्ट हो गई, एकदम लाल लाल दिखने लगी है, जैसे कि मूंग की दाल की नमकीन आती है ना, बिल्कुल इस तरीके से हो गई है। अब इसका सारा घी बाउल में निकल गया है। देखिए, बहुत कम तेल लगा है ना घी, एकदम से सारा घी निकल जाएगा और दाल को हल्का सा हम ठंडा होने देंगे।
एकदम गरम गरम में दाल को नहीं पीसेंगे, दाल को बिल्कुल थोड़ा ऑयल निकल जाए पूरा अच्छे से। अब इसी ऑयल को वापस हम उस पैन में डाल लेते हैं। देखो जितना डाला था उतना ही है ना, बहुत कम घी में ये बन भी जाता है और सारी दाल हमारी भुन भी गई है। अब इसको निकलने दे, जितना एक्स्ट्रा ऑयल होगा निकल जाएगा और दाल हमारी ठंडी हो जाएगी। अब पैन को करेंगे गरम, इसमें हम जो भी हमने ड्राई फ्रूट्स काटे हैं वो इसको डाल लेंगे। आप अपने मन चाहे कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट को भी एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। भुने हुए ड्राई फ्रूट का टेस्ट हलवे में बहुत बढ़िया आता है। देखो किशमिश कैसे फूल कर एकदम बड़ी बड़ी हो गई हैं और काजू भी एकदम रेडिश हो गए हैं। तो भुन गया है, इसको निकाल लेते हैं घी में से ड्राई फ्रूट को। सभी ड्राई फ्रूट्स हमने एक प्लेट में निकाल लिए हैं और इस घी को इस एज इट इज़ छोड़ देते हैं। इसमें हम दाल को भुनेंगे बाद में। अब ड्राई फ्रूट को अलग से रख देते हैं। दाल भी हमारी अभी थोड़ी सी गर्म है, चम्मच से कर लेते हैं इसको। आप चाहे तो इसको पंखे में सुखा लें। बस एक दो मिनट में ये ठंडी होने लग जाती है। थोड़ा सा ऑयल और निकल आया है घी इसमें से। अब इसको हम एक मिक्सी जार में डाल लेंगे। मिक्सी जार में डालने के बाद इसका हमें बिल्कुल दरदरा पाउडर बनाना है, क्योंकि हलवा एकदम जो दरदरा दिखता है तो मूंग की दाल का हलवा बहुत टेस्टी लगता है। देखो मैं आपको दिखाती हूँ कितने बढ़िया से, जैसे कि एक मोटा बेसन होता है एक पतला बेसन, तो ये थोड़ा सा दरदरा बेसन की तरह है, यानी दाल हमारी दरदरी पिस चुकी है। इसी तरीके से पीसें दाल को। दाल बहुत बढ़िया से पिस गई है। अब हम उसी पैन को गर्म करते हैं। उसमें जो घी था, एक चम्मच बड़ा जो हमने डाला था, थोड़ा सा घी उसमें से बचा हुआ है और एक बड़ा चम्मच देसी घी हम और डाल रहे हैं। देख रहे हैं आप, इससे ज़्यादा मैं घी इसमें नहीं डालूंगी। अब आप देखेंगे इसी दो चम्मच जो घी हमने डाला है उसमें कितना बढ़िया हलवा बनकर तैयार होगा। अब क्या करना है हमें, इसी दाल को इस घी में बहुत अच्छे से भूनना है। ज़्यादा हलवा भूनने में जो ज़्यादा मेहनत लगती है वो बिल्कुल भी नहीं लगेगी। आपको सिर्फ तीन से चार मिनट में स्लो गैस पर ये हलवा बनकर तैयार हो जाएगा। बस इसको जलने नहीं देना, बहुत अच्छे से इसका रंग चेंज हो जाए, भीनी भीनी खुशबू आने लग जाए, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि हलवा हमारा बनकर तैयार है। लेकिन दाल को बहुत अच्छे से भूनना तीन चार मिनट के लिए। देखो मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखा रही हूँ जिससे कि आपको लगे कि दाल एकदम से किस तरीके से फॉर्मेट होगी। देखो हल्का हल्का कलर जल्दी से चेंज हो गया है ना, क्योंकि हम दाल को पहले ही फ्राई कर चुके हैं। दाल देखो बहुत बढ़िया से कलर आ गया है। कलर आती मैंने इसमें मलाई डाल दिया, बहुत ध्यान से डालें क्योंकि एकदम से छींटे उठते हैं तो गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो करके इसमें डालते जाएं और लगातार इसको चलाते जाएं।
एक भी चीज़ हमने बाहर की नहीं ली है, मलाई घर में है, दूध घर में है। जब भी आपका दिल करे तुरंत आप इसको बनाकर खा सकते हैं। मैंने एक कप दूध डाल दिया है और एक कप दूध और फिर को इसको लगातार चलाते रहें कि इसमें गांठ ना पड़े, बस चलाना बहुत ज़रूरी है इसमें। अब एक कप दूध और डाल देती हूँ। अब इस स्टेज पे आप, क्योंकि दाल की अपनी भी कुछ दाल ज़्यादा ऑब्जर्वेशन करती हैं, कुछ कम करती है, दो कप तो दूध डलेगा ही डलेगा, लेकिन आप थोड़ी सी पानी की एडजस्टमेंट या दूध की एडजस्टमेंट कर सकते हैं। या तो इस स्टेज पे आप आधा कप पानी और डाल लें या आधा कप दूध और डाल लें। मेरे को दो कप दूध बिल्कुल सफिशिएंट है, मैंने आधा कप मलाई डाली है और दो कप दूध डाला है। अब इसको लगातार चलाते जाएंगे। देख रहे हैं कितना सफ़ेद हो गया कि पहले दाल हमारी बिल्कुल ब्राउन थी, लेकिन दूध डालने के बाद ये एकदम सफ़ेद हो गया। लेकिन हम इसमें जैसे ही चीनी मिलाएंगे तो एकदम कलर फिर चेंज हो जाएगा। अब गैस का फ्लेम स्लो करके हम इसको चलाते जा रहे हैं, साइडों से भी इसको खुरसते जाएँ। अब बिल्कुल गाढ़ा पेस्ट होने के बाद हमने इसमें चीनी भी डाल दी है। अब चीनी डालने के बाद एक बार ये पतला हो जाएगा। देखो बिल्कुल चेंज हो गया है ना कलर एकदम। अब इस स्टेज पे हमको इसको इतना चलाना है कि एक जैसे एक तार की चाशनी गिरती है ना, इतना हम इसको थिक करना है। थोड़ा सा कम ज़्यादा आप जैसे थोड़ा पतला रखना चाहते हो तो थोड़ा कम पका लें, थोड़ा सा गाढ़ा पसंद है आपको तो थोड़ा ज़्यादा पका लें, करारा पसंद हो तो। लेकिन देखिए मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखा रही हूँ, उसमें जैसे जैसे बबल्स आ रहे हैं तो ये पकता जा रहा है। बहुत बढ़िया दाना दिख रहा है ना, एकदम से परफेक्ट मूंग की दाल का। आप कह नहीं सकते कि आपने इंस्टेंट बनाया है कि भिगो कर बनाया है। कम मेहनत में बहुत जल्दी बनने वाला मूंग दाल हलवा हमारा बस मात्र दो मिनट में और बनकर तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स इसको टोटली पंद्रह मिनट लगे हैं। इसमें आधे ड्राई फ्रूट हम डाल देते हैं। बहुत बढ़िया से हलवा बनकर हमारा तैयार हो चुका है। थोड़ा सा हमने गार्निशिंग के लिए रख दिए हैं। सबके मुंह में पानी आ रहा है ना, लग रहा है ना बढ़िया, बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स सच में। अब गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो करके इसको हम हल्का सा और एक आधी मिनट के लिए भून लेते हैं। जिसको बिल्कुल पतला चाहिए वो स्टेज पे छोड़ दे, जिसको थोड़ा गाढ़ा चाहिए वो आधे मिनट के लिए और पका लें। बाकी पैन गर्म होने के बाद भी कुकिंग प्रोसेस चलता रहता है, तो इसको लगातार चलाते रहेंगे। अब देखो मैं एक बार दिखाती हूँ कितनी धक्के की तरह गिरेगा। पैन को एकदम छोड़ दिया है। अगर आपको घी बहुत ज़्यादा पसंद है एक चम्मच घी ऊपर से डाल सकते हैं, लेकिन मुझे एकदम परफेक्ट लग रहा है तो मैं इसमें बिल्कुल भी घी नहीं डालूंगी। और बहुत बढ़िया से चाशनी में भरा हुआ, ड्राई फ्रूट से भरा हुआ मूंग की दाल का हलवा हमारा एकदम से परफेक्ट तैयार है। गैस को हमने ऑफ़ कर दिया है। बस एक बार पैन गर्म है तो इसको थोड़ा सा हम चलाते रहेंगे। अभी जो इलायची है इसका हमने कूट के छिलका अलग कर लिया है, इसके दाने हमने निकाल लिए हैं। मुझे तो ऐसे ही पसंद है तो मैं साबुत दाने डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसको बारीक पाउडर बनाकर भी डाल सकते हैं। मुझे इसके दाने बहुत अच्छे लगते हैं तो मैंने इसलिए इसमें दाने का यूज़ किया है।
देखिए एकदम से पैन को चला रहे हैं तो इसमें छोड़ रहा है घी। बस बहुत जो आपको एकदम तरम तर घी चाहिए होता है तो एक चम्मच घी ऊपर से डाल लें। एकदम परफेक्ट कलर, बहुत बढ़िया खुशबू, यम्मी डिलीशियस हलवा बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब आपको मीठा खाने के लिए इंतज़ार करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यम्मी यम्मी हलवा 15 मिनट के अंदर इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में लिख के मेरे को बताइएगा आपको हलवा कैसा लगा। टेस्ट तो ऐसा लगेगा कि आपने बस कितनी मेहनत करके बनाया है, लेकिन बहुत कम मेहनत में बहुत जल्द बनने वाला इंस्टेंट मूंग की दाल का हलवा तैयार है। ड्राई फ्रूट से हमने इसको गार्निशिंग कर दिया है। आप चाहें तो इसमें अपनी मनपसंद ड्राई फ्रूट डालें या ना डालें, खाली मूंग की दाल का हलवा बनाएं, सब चीज़ आपको घर में मिल जाएंगी। बहुत आसानी से बनने वाला इंस्टेंट मूंग की दाल का हलवा बनाकर ज़रूर कमेंट लिख के बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, फेस्टिवल सीजन आ रहा है, इस हलवे को ज़रूर बनाकर देखिए और कमेंट लिखकर बताइए कैसा बना आपका हलवा।